Welcome friends, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म mpsmotivators पर। Myself Mukesh Kumar Pandey. So well friends, आज के सेशन में mpsmotivators के थ्रू लेकर हम हाजिर हैं। So please look on the board. Heading दिया गया है auxiliaryverb. English grammar का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है auxiliaryverb, जिसको हम लोग कहते हैं सहायक क्रिया। आप इसे हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं या कह सकते हैं। तो आज के सेशन में हम डिटेल्स में जानेंगे और आज के सेशन से हमारी शुरुआत भी हो रही है एक न्यू चैप्टर auxiliaryverb के बारे में। तो आज से लगातार कई सेशन हम auxiliaryverb को लेकर के जारी रखेंगे। चलते हैं, शुरुआत करते हैं mpsmotivators के थ्रू। आगे बढ़ने से पहले वैसे सभी फ्रेंड्स जो अभी तक हमारे चैनल mpsmotivators के साथ नहीं जुड़े हैं, जुड़िए हमारे चैनल के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। घर बैठे ऑल सब्जेक्ट्स की जानकारी, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जानकारी के साथ हर प्रकार के परीक्षाओं की तैयारी कीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं auxiliaryverb. जैसा मैंने बोर्ड पर लिखा भी है, auxiliaryverb सहायक क्रिया कहिए या हेल्पिंग वर्ब कहिए। देखते हैं इसके पार्ट्स, इसके टाइप्स क्या होते हैं। auxiliaryverb बेसिकली दो टाइप्स यानी दो प्रकार का होता है। सो वेल फ्रेंड्स, ये टू टाइप्स हुए, फर्स्ट एंड ये हो गया सेकंड। auxiliaryverb के दो प्रकार होते हैं, primary auxiliaryverb and second modalauxiliaryverb. Primary auxiliaryverb के थ्रू चलेंगे, इसमें मिलेंगे is, am, are, was, were, do, does, etc. इसके बहुत से एग्जाम्पल्स होते हैं। आइए देखते हैं modalauxiliaryverb. तो modalauxiliaryverb में भी दो टाइप होता है, semi modalauxiliaryverb and second होता है modalauxiliaryverb. So well friends, look on the board. Modalauxiliaryverb पर अगर ध्यान देंगे तो आप देखेंगे टू टाइप्स होता है, semi modalauxiliaryverb and second modalauxiliaryverb. अगर इसको हम नाम देंगे तो फर्स्ट एंड ये second. Semi modalauxiliaryverbs का जो एग्जाम्पल्स होंगे, नीड, डेयर, यूज्ड टू होता है। modalauxiliaryverb में चलेंगे may, might, can, could, should, etc. तो आज auxiliaryverb में हम डिस्कस करेंगे modalauxiliaryverb के बारे में।
आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्लासेस में हम देखेंगे प्राइमरी auxiliaryverb के बारे में। आज का हमारा फोकस होगा modalauxiliaryverb. और आप देख सकते हैं modalauxiliaryverb जिसके टू टाइप्स होते हैं, सेमी modalauxiliaryverb जिसके examples need, dare, use to. Modalauxiliaryverb में चलेंगे तो may, might, can, could, should, ought to, must, बहुत से एग्जाम्पल्स हैं और इन सभी का वन बाय वन हम यूज करेंगे, प्रयोग करेंगे इंग्लिश सेंटेंसेस में। अर्थात modalauxiliaryverb का हम कहाँ प्रयोग करते हैं, कैसे यूज करते हैं, किन कंडीशंस में यूज करते हैं, तो आज के सेशन में हम यही जानेंगे modalauxiliaryverb का प्रयोग कब होगा, कैसे होगा, कहाँ होगा। ये तो डिटेल्स रहा auxiliaryverb के बारे में, जैसा कि मैंने बोर्ड पर लिखा भी है। तो चलिए आज की शुरुआत करेंगे हम ये सेकेंड modalauxiliaryverb के बारे में। modalauxiliaryverb का हम यूजेज यानी इनका प्रयोग जानेंगे। ये modalauxiliaryverb का प्रयोग इंग्लिश सेंटेंसेस में कहाँ करते हैं, कब करते हैं, किन कंडीशंस में करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बने रहिए mpsmotivators के साथ। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं correct uses of modalauxiliaryverb. So well friends, look on the board as I have given the heading correct uses of modalauxiliaryverb, यानी modalauxiliaryverb का करेक्ट यूजेज, सही सही प्रयोग। तो चलिए देखते हैं correct uses of modalauxiliaryverb, अर्थात modalauxiliaryverb को किन कंडीशंस में, किस प्रकार के इंग्लिश के सेंटेंसेस में हम यूज करते हैं, पहले उसको जानते हैं। So well friends, look on the board. So for the different types of works, या कह सकते हैं for different types of purposes, इतने वर्क्स के लिए या इतने प्रकार के उद्देश्यों के लिए हम modalauxiliaryverb का प्रयोग करते हैं इंग्लिश सेंटेंसेस में। फर्स्ट, फॉर परमिशन यानी अनुमति के लिए। अगर हमको अनुमति किसी को देनी है या हमको खुद अनुमति लेनी होती है तब भी हम modalauxiliaryverb का प्रयोग करते हैं। सेकंड, फॉर ऑप्टेटिव सेंटेंस, इच्छा सूचक वाक्य के लिए भी हम modalverb का प्रयोग करते हैं, जिसमें मे का प्रयोग ज्यादा होता है। May you die soon, may you get success, तो ये सब ऑप्टेटिव सेंटेंस होते हैं। Third, for guessing the work, किसी कार्य का अनुमान लगाने के लिए, बारिश हो सकती है, बिजली गिर सकती है, तो ये कार्य का अनुमान हुआ, तो गेसिंग करने के लिए भी modalauxiliaryverb आता है। Fourth number, for expressing doubt, अगर हमको संदेह व्यक्त करना है तो संदेह, अनसर्टेनिटी जिसको बोलते हैं, अनिश्चितता, डाउट कहिए या अनसर्टेनिटी कहिए, अनिश्चितता कहिए, उसके लिए भी हम modalauxiliaryverb का प्रयोग करते हैं। Fifth number, for expressing ability, power, अपनी शक्ति, अपनी क्षमता को दिखाने के लिए, व्यक्त करने के लिए भी modalauxiliaryverb का प्रयोग किया जाता है। सिक्स नंबर, फॉर सजेशन, राय मशविरा देने के लिए, सलाह देने के लिए भी हम modalauxiliaryverb का प्रयोग करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये large number of important works, इतने सभी इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जिनको हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं, चाहे वो हिंदी में बोलते हो या अंग्रेजी सेंटेंस यूज करते हो, modalauxiliaryverb का प्रयोग होता है। इसके अलावा कुछ और भी कंडीशंस हैं, वर्क्स हैं, जहां पर हम modalauxiliaryverb का प्रयोग करते हैं। तो ये modalauxiliaryverb जो चैप्टर है इंग्लिश ग्रामर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड बेहतरीन चैप्टर है। तो अब हम शुरू करेंगे one by one. Modalauxiliaryverb में जो वर्ब्स होते हैं उनका एक एक करके शुरुआत करेंगे, उनका करेक्ट यूजेज जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, बने रहिए हमारे mpsmotivators के साथ। So well friends, look on the board. चलिए शुरुआत करते हैं may/might का प्रयोग। आप देख सकते हैं मे और माइट। तो modalauxiliaryverb में सबसे फर्स्ट स्टेप में हम चल रहे हैं modalauxiliaryverb में मे और माइट का प्रयोग। आइए देखते हैं, इसके कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स हैं और ये मे और माइट हमारे डेली लाइफ में इंग्लिश एक्टिविटीज में, विशेषकर इंग्लिश रिटर्न और इंग्लिश स्पोकन के लिए may/might का यूज हम ज़्यादा करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं rule first. So well friends, look on the board. The first rule, it is very important for may and might. Rule first, interrogative sentence में परमिशन लेने के लिए मे और माइट का प्रयोग करते हैं। आप खुद पढ़ सकते हैं, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में परमिशन के लिए मे और माइट दोनों में से किसी एक का प्रयोग होता है। आप किसी एक का प्रयोग कर सकते हैं मे और माइट का। इंट्रोगेटिव सेंटेंस होगा, किसी एक का प्रयोग करेंगे। Now this is the structure, may, might, subject, V one, object, question mark. सबसे ऑथेंटिक कहें या एकदम इजी वे में ये स्ट्रक्चर आप यूज कर सकते हैं परमिशन के लिए। आइए देखते हैं कुछ एग्जांपल्स। क्या मैं जा सकता हूं? सो ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस हुआ, इसमें अनुमति मांगा जा रहा है, परमिशन मांगा जा रहा है। आप मे और माइट किसी का प्रयोग कर सकते हैं। May I go, might I go, ये दोनों सही है। मे आई गो, क्या मैं जा सकता हूं? Might आई गो, क्या मैं जा सकता हूं? आप और भी एग्जांपल्स ले सकते हैं। क्या हम लोग सो सकते हैं? May we sleep, might we sleep. तो मे और माइट दोनों का यूज होता है, लेकिन आजकल विशेषकर इंग्लिश स्पोकन में मे की अपेक्षा माइट का प्रयोग ज्यादा होता है।
तो Might का यूज आप ज्यादा कर सकते हैं परमिशन के लिए। और एक कंडीशन इसमें है, परमिशन कभी भी लिया जाता है तो सेल्फ, खुद पर लिया जाता है, आप दूसरों के लिए परमिशन नहीं ले सकते हैं। क्या हम लोग जा सकते हैं, क्या हम लोग आ सकते हैं, क्या मैं आ सकता हूं, क्या मैं जा सकता हूं। आप सीता के लिए, रीता के लिए, मोहन के लिए, सोहन के लिए, दूसरे लोगों के लिए, अदर्स बॉडीज के लिए आप परमिशन नहीं ले सकते हैं। परमिशन खुद पर लागू होता है, दूसरों को परमिशन लेना होगा वो स्वयं बोलेगा। इसलिए ज्यादातर केसेस में देखेंगे परमिशन के लिए सब्जेक्ट में आई रहता है अथवा वी रहता है, मैं या था हम लोग। तो फर्स्ट रूल, सबसे इंपॉर्टेंट रूल है May Might का, जिसमें अनुमति लिया जाता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। और ये रहा स्ट्रक्चर, बनावट, और इस बनावट पर आप इन्यूमरेबल सेंटेंस बना सकते हैं 100, 200, तब जाकर के आपका एक्टिविटीज, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, रूल नंबर 2 पर चलते हैं। So well friend, this is a rule number 2। Optative sentence में मे का प्रयोग होता है। ऑप्टेटिव सेंटेंस, इच्छा सूचक वाक्य। हम अपनी मन की इच्छाओं को व्यक्त करते हैं किसी के लिए, आशीर्वाद की भी कामना करते हैं, किसी को श्राप भी देते हैं, किसी के लिए मंगल होने की कामना करते हैं, किसी के लिए अमंगल होने की कामना करते हैं। तो ऑप्टेटिव सेंटेंस जिसकी शुरुआत होती है मे से, और ये सबसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। अगर आप टाइप्स ऑफ सेंटेंस पढ़ेंगे तो जिसमें assertive sentence, negative sentence, interrogative sentence, optative sentence, exclamatory sentence, कई प्रकार के सेंटेंसेस होते हैं। तो उनमें से एक सेंटेंस ऑप्टेटिव सेंटेंस, इच्छा सूचक वाक्य, हिंदी में इसको बोलते हैं इच्छा सूचक वाक्य। और इससे हम अपनी मन की इच्छाओं को व्यक्त करते हैं दूसरों के प्रति, या तो मंगल कामना करेंगे या किसी के लिए दुर्भावना, द्वेष, शराब की भी भावना रखेंगे तो उसको भी एक्सप्रेस करेंगे। और शुरुआत होती है मे से। Now look, may plus subject plus V one object and note of exclamation, विस्मयादिबोधक चिन्ह रहेगा अंत में ये। आइए देखते हैं कुछ examples. May you get success, आपको सफलता मिले। Next examples, may you die soon, आप तुरंत मरे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फर्स्ट एग्जाम्पल में मे you get success, आपको सफलता मिले, यहाँ पर इच्छा व्यक्त की जा रही है, आशीर्वाद की कामना। आप सेकंड में देख सकते हैं मे you die सुन, आप तुरंत मरे, यानी इसमें अभिशाप दिया जा रहा है या श्राप दिया जा रहा है। तो ऑप्टेटिव सेंटेंस मे से शुरू होता है और इसमें हम किसी के लिए मंगल कामना भी कर सकते हैं, अमंगल कामना भी कर सकते हैं, और इस सेंटेंस का यूज काफी यूज करते हैं। शुरुआत मे से होती है और मे modalverb है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलते हैं रूल नंबर 3 पर। So well friends, this is the rule number 3। Look on the board.
कार्य होने में अनिश्चितता, कार्य होने में अनिश्चितता अर्थात अनसर्टेनिटी। अनिश्चितता अगर किसी कार्य में है या उसमें संदेह है, डाउट है होने में, तो वैसे कार्यों को भी हम मे से एक्सप्रेस करते हैं, मे से व्यक्त करते हैं। बारिश हो सकती है, धूप निकला हुआ है, दिन खिला हुआ है, लेकिन अगर कोई सेंटेंस बारिश हो सकती है तो यहाँ अनसर्टेनिटी है, अनिश्चितता है, बारिश होने की संभावना कम है, कार्य होने की संभावना कम है। तो जहाँ कार्य होने की संभावना कम हो वहाँ पर मे का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं structure. Look on the structure, subject may V one object. Affirmative structure है, सबसे पहले सब्जेक्ट देंगे, मे देंगे, वी वन ऑब्जेक्ट। वर्षा हो सकती है, it may rain. Mohan Delhi से आ सकता है, Mohan may come from Delhi. So friends, कहीं भी अगर डाउट हो किसी कार्य के होने में और वह डाउट 50% से ज्यादा हो, यानी कि लगभग वह कार्य नहीं होने वाला है और उसके बारे में हम संदेह व्यक्त कर रहे हैं कि कार्य हो सकता है, हो सकता है। मोहन दिल्ली में है, हम यहाँ से बैठे बैठे बोल दिए मोहन दिल्ली से आ सकता है, इसमें तो संदेह ज्यादा है, अनसर्टेनिटी ज्यादा है। तो इस प्रकार के तमाम सेंटेंसेस को हम मे से एक्सप्रेस करेंगे, स्ट्रक्चर और ये एग्जाम्पल्स एकदम इजी है किसी भी कार्य को व्यक्त करने के लिए जिसमें संदेह, अनसर्टेनिटी ज्यादा हो। आइए चलते हैं rule number 4। So this is the structure, subject may have V three object. Modal verbs के साथ हमेशा हैव का प्रयोग करते हैं, हैज नहीं आता है। May have, can have, should have, must have, has नहीं आएगा। और ये देखें structure, subject plus may have plus V three plus object. ये स्ट्रक्चर, ये बनावट एक्सप्रेस करता है कि कार्य होने की संभावना थी, कार्य हुआ या नहीं हुआ इसकी कोई जानकारी नहीं है। सो फ्रेंड्स, ये स्ट्रक्चर हम यूज करते हैं पास्ट टेंस के लिए। कोई कार्य होने की संभावना थी, समय बीत गया, वह कार्य हुआ या नहीं हुआ इसकी जानकारी मुझे नहीं है, यानी मैं न्यूट्रल हूं, मुझे जानकारी कुछ नहीं है कि कार्य हुआ कि नहीं हुआ। तो इस तरह का स्ट्रक्चर हम वहां पर यूज करते हैं। Look the examples. Mohan may have gone to Patna, Mohan को पटना जाने की संभावना थी। अब इसके बाद मुझे कुछ पता नहीं है मोहन पटना गया कि नहीं गया, इसकी मुझे जानकारी नहीं है। इसका अगर हिंदी लिखेंगे तो सिर्फ लिखेंगे मोहन को पटना जाने की संभावना थी, मोहन को पटना जाने की संभावना थी, Mohan may have gone to Patna.
और एक कंडीशन है, संभावना अपने ऊपर नहीं दूसरों के ऊपर में। कभी भी पॉसिबिलिटी जो होती है, संभावना खुद के ऊपर में नहीं लिया जाता है, दूसरे के ऊपर में लिया जाता है। इसलिए इस प्रकार का सेंटेंस अगर आप एक्सप्रेस करते हैं तो उसमें सेल्फ अपना नाम नहीं जोड़ेंगे। सीता को दिल्ली से आने की संभावना थी, Sita may have come from Delhi. Sita Delhi से आई कि नहीं आई मुझे पता नहीं। मुजफ्फरपुर में बारिश होने की संभावना थी, It may have rained in Muzaffarpur. अब मुजफ्फरपुर में बारिश हुआ कि नहीं हुआ मुझे जानकारी नहीं। तो इस तरह के स्ट्रक्चर नंबर फोर जो है ये पास्ट टेंस के लिए यूज करते हैं। समय बीत गया, कार्य बीत गया, कार्य हुआ कि नहीं हुआ इसकी जानकारी मुझे नहीं है। सो वेल फ्रेंड्स, आज के सेशन में आपने देखा correct uses of modal auxiliaryverb के तहत मे और माइट के चार इंपॉर्टेंट रूल्स, और ये चारों इंपॉर्टेंट रूल्स इंग्लिश के लिए बहुत ही नेसेसरी हैं, बहुत जरूरी हैं। इंग्लिश स्पोकन के लिए, इंग्लिश रिटन के लिए। अगर आप modalauxiliaryverb को डिनाई कर देंगे तो आपका इंग्लिश कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि modalauxiliaryverb का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं हम अपनी डेली एक्टिविटीज़ में, डेली इंग्लिश स्पोकन में, रिटन में। तो वैसे सभी स्टूडेंट्स जो क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व के हैं या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की भी तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए आज का हमारा सेशंस एकदम से फ्रूटफुल है। घर बैठे अपनी परीक्षा की तैयारी हो अथवा आपका एकेडमिक एग्जाम की तैयारी हो, सेल्फ स्टडी करें, mpsmotivators के साथ जुड़े, घर पर बैठिए और हर प्रकार के एग्जाम्स को क्रैक कीजिए। mpsmotivators के माध्यम से जुड़िए हमारे साथ। आज का वीडियो निश्चित रूप से देखिए, अगर अच्छा लगे तो इसको अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए, पॉजिटिव कमेंट्स कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, आगे बढ़ेंगे हम इस पॉइंट से, हम आगे बढ़ेंगे और पूरे modalauxiliaryverb को one by one day by day आपके सामने रखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, thank you very much.